पहले दो कंपनियां वैक्सीन बनाती थी, अब तेरह कंपनियों को इजाजत दी गई है और दिसंबर महीने तक उन्नीस कंपनियों को इसकी इजाजत दी जाएगी। अब वैक्सीन की कोई कमी नहीं रहने वाली है, जहां जैसे जैसे वैक्सीन लगती जाएगी सबको वैक्सीन मिलती जाएगी। मई महीने में भारत सरकार की कैपेसिटी आठ करोड़ वैक्सीन प्रतिदिन थी, जून महीने में वो दस करोड़ हो गई, जुलाई महीने में वो सत्रह करोड़ हो जाएगी, अगस्त महीने में उन्नीस करोड़ प्रति माह हम वैक्सीन बनाएंगे और सितंबर महीने में बयालीस करोड़ प्रति माह वैक्सीन बनेगी और अक्टूबर महीने में छियालीस करोड़ प्रति माह वैक्सीन बनेगी और नवंबर में छप्पन करोड़ पर मंथ वैक्सीन बनने का काम शुरू हो जाएगा और दिसंबर में उनसठ करोड़ वैक्सीन प्रति माह बनने लगेगी। और इसको अगर जोड़ा जाए तो दो सौ सत्तावन करोड़ डोज दिसंबर तक में भारत प्रोड्यूस कर चुका होगा। इस बात को हमको समझना चाहिए। इसलिए एक नहीं डबल डोज के लिए भी भारत तैयार है, इसको हमको समझना चाहिए और इसको हमको आगे बढ़ाना चाहिए। मित्रों, लगभग छियासी लाख का ये, ये इक्कीस तारीख को टारगेट कंप्लीट हुआ है बहुत बड़ी संख्या में, और लगभग इकतीस करोड़ पचास लाख लोगों को वैक्सीन लग गई है। मित्रों, यहाँ मैं निवेदन करना चाहूँगा, ये वैक्सीनेशन का प्रोग्राम, इसको Bharatiya Janata Party के एक एक कार्यकर्ता का सेवा ही संगठन का कार्यक्रम समझिए। हमारा कार्यकर्ता कोई इस देश में बिना वैक्सीनेशन के न रह जाए, ये योजन हमको करना है। और इसलिए मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगा, हमारे चुने हुए प्रतिनिधि, हमारे एमपी, हमारे मिनिस्टर, हमारे स्टेट मिनिस्टर्स, हमारे एमएलए, हमारे जिला परिषद के सदस्य, हमारे ग्राम पंचायत के सदस्य, सबके लिए सप्ताह में दो बार किसी भी वैक्सीनेशन सेंटर में जाकर वहां के कार्यकर्ताओं को प्रेरित करना और लोगों को वैक्सीनेशन के लिए प्रेरित करना, यह हमारा काम होगा। यह हमको हर सप्ताह दिसंबर तक करना है, ताकि एक भी व्यक्ति इससे छूट ना जाए और हमारा बूथ कोरोना मुक्त हो जाए और वैक्सीनेशन युक्त हो जाए। इसके लिए हमको काम करना पड़ेगा, इसके लिए हमको जुड़ना पड़ेगा।